नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, करंट अफेयर्स की क्लास स्टार्ट हो गई है। हम आपके लिए आज का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पढ़ा रहे हैं। इसमें हम पहले आपके लिए वन लाइनर्स पढ़ाएंगे, डायरेक्ट क्वेश्चंस आंसर जो इंपॉर्टेंट है पांच वो कंप्लीट कराएंगे। उसके बाद हम आपसे एमसीक्यूज पूछेंगे। हर क्वेश्चन का आंसर देने के आपको 10 सेकंड का समय मिलेगा। अगर आप नोट करना चाहते हैं तो नोट कर लीजिए और याद करना चाहते हैं तो याद करते जाइएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं current affairs most important session. जो भी अपने दोस्तों को लिंक शेयर करना चाहता है ज़रूर शेयर कर दे। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये क्लास पर डे होगी, रोज आपके लिए क्वेश्चंस याद कराए जाएंगे। स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। तो पहले नंबर के कुछ क्वेश्चंस हैं जो मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूं। किस भारतीय वैक्सीन निर्माता द्वारा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एस्ट्राजेनेका द्वारा विकसित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन कैंडिडेट का परीक्षण शुरू किया जाएगा? तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा यह परीक्षण शुरू होगा। अब इसके बारे में बता दें हम आपके लिए। तो पुणे स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने घोषणा की है कि कंपनी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी एस्ट्राजेनेको का जेनेको द्वारा विकसित कोविड नाइन्टीन के वैक्सीन उम्मीदवार का परीक्षण शुरू करेगी। आवश्यक अनुमति मिलने के बाद लगभग 5000 भारतीय स्वयंसेवकों पर अगस्त के अंत तक परीक्षण किया जाएगा। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि वैक्सीन कहाँ की है, कौन इसका ट्रायल करेगा, किसके ऊपर ट्रायल किया जाएगा और कब तक ये परीक्षण हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आप नोट कर लीजिएगा, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। किस भारतीय मूल की नर्स को कोविड नाइन्टीन सेवाओं के लिए सिंगापुर के राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है कला नारायण सामी। सिंगापुर में 59 वर्षीय भारतीय मूल की नर्स कला नारायण सामी को नर्सों के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। भारतीय मूल की हैं और अच्छा सम्मान मिल रहा है इनके लिए ये क्वेश्चन आ सकता है जरूर 101%। अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है। किस भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक ने इंस्टा क्लिक बचत खाता लॉन्च किया है? तो ये बचत खाता, बचत खाता जो है लॉन्च किया है बैंक ऑफ बड़ौदा ने। भारत के तीसरे सबसे बड़े सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक, बैंक ऑफ बड़ौदा ने हाल ही में इंस्टा क्लिक बचत खाता लॉन्च किया है। यह पूरी तरह से पेपरलेस, डिजिटल और सेल्फ असिस्टेंट ऑनलाइन बचत खाता होगा। मतलब आप घर बैठे बैठे इसको खोल सकते हैं और इस सुविधा का लाभ ले सकते हैं। इन शॉर्ट, कोविड नाइन्टीन के दौरान कई कंपनियां कई तरीके के फायदे दे रही हैं, उसी में से एक है ये इंस्टेंट बचत खाता खोलना है तो आप बैंक ऑफ बड़ौदा की ये सुविधा का लाभ ले सकते हैं।
अगला देख लेते हैं क्या पूछा गया है। केंद्र सरकार ने जुलाई के बाद किस महीने तक आईटी और आईटी सक्षम सेवा कंपनियों के लिए वर्क फ्रॉम होम छूट को बढ़ा दिया है? कोविड नाइन्टीन के कारण ऑफिस बंद हैं, तो आप बीपीओ और आईटी सेक्टर्स की कंपनियाँ जो हैं उनके लिए दिसंबर 2020 तक बोला है कि वर्क फ्रॉम होम कराओ, पॉसिबल है वर्क फ्रॉम होम। केंद्र सरकार ने हाल ही में घोषणा की है कि आईटी और आईटी सक्षम अर्थात बीपीओ कंपनी जो होती हैं, जहां पर बहुत सारे कर्मचारी काम करते हैं एक साथ, वहां पर उन कंपनियों के लिए वर्क फ्रॉम होम को छूट के दायरे में 31 दिसंबर 2030 तक बढ़ा दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, कोविड लॉकडाउन के दौरान भारत द्वारा आकर्षित विदेशी निवेश का कोष क्या है? तो कोविड लॉकडाउन के दौरान भारत द्वारा आकर्षित विदेशी निवेश का कोष है 20 billion dollar. India idea summit America Bharat व्यापार परिषद द्वारा आयोजित दो दिवसीय आभासी शिखर सम्मेलन, इसका उद्देश्य दोनों राष्ट्रों के अधिकारियों से जुड़ा जुड़ना, पोस्ट कोरोना वायरस रिकवरी योजना पर चर्चा करना। तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि लॉकडाउन के दौरान भी कितना निवेश भारत में हुआ है, तो इतना निवेश लॉकडाउन के दौरान भी भारत में हुआ है। अब हम पढ़ रहे हैं ऑप्शनल क्वेश्चन, तो अब यहाँ से शुरू होता है आपका क्विज। हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको 10 सेकंड का समय मिलेगा। सोचिए, समझिए, फिर आंसर दीजिए। करंट अफेयर्स है तो हड़बड़ी तो बिल्कुल भी मत करना, बने तो भी ना बने तो भी। ठीक, स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। आप सभी से निवेदन है, जिस जिसने शेयर नहीं किया है शेयर कर दीजिएगा, लाइक नहीं किया वीडियो को तो लाइक करते जाइएगा। हम आपके लिए मेहनत करते हैं, इसीलिए लाइक और शेयर करने को कहते हैं। सबसे पहला प्रश्न, विश्व जनसंख्या दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? बतलाइए। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर ऑन कर लीजिएगा। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा, चलिए देखते हैं। तो विश्व जनसंख्या दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाते हैं 11 जुलाई को हर साल। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। जिस जिसका गलत है सही कर लीजिए और जिसका सही है बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में किस कंपनी ने जियो प्लेटफॉर्म्स में शून्य दशमलव एक पांच प्रतिशत हिस्सेदारी के लिए 370 करोड़ रुपए का निवेश किया है? बतलाइए क्या उत्तर हो जाएगा। कौन सी कंपनी जियो के साथ निवेश कर रही है? चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, यह है company Qualcomm Ventures. Option number A सही उत्तर हो जाएगा। क्वालकॉम वेंचर्स नाम की जो कंपनी है वो जियो के साथ में काम करने के लिए इतना निवेश कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किस राज्य में हाल ही में भारत की पहली राज्य स्तरीय ई लोक अदालत की शुरुआत हुई है? बतलाइए।
दोस्तों शेयर करते जाइए वीडियो को और भी दोस्त जुड़ सकें। जैसे ही सबको पता चल जाएगा फिर शेयर करने की ज़रूरत नहीं है। स्टार्टिंग में आपको थोड़ा सा दोस्तों तक लिंक पहुंचानी पड़ेगी, तो प्लीज़ शेयर करिए। तो किस राज्य सरकार में, किस राज्य में हाल ही में भारत की पहली राज्य स्तरीय ई लोक अदालत शुरू की गई है? तो कोरोना वायरस के कारण बहुत सारे काम बंद हैं, अदालतें भी बंद हैं, फिर भी काम ना रुके इसके लिए डिजिटल तरीके से अदालतों को चलाया जा रहा है। उसी सिलसिले में ये भी काम हुआ है और ये शुरू हुआ है छत्तीसगढ़ में। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा, छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने काम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वैश्विक महामारी कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन के वुमन ट्रायल पूरा करने वाला पहला देश, यहां पर व छूट गया है, वुमन ट्रायल पूरा करने वाला पहला देश निम्न में से कौन सा बन गया है बतलाइए। राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्लास रोज होगी, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज से आप पर डे इस क्लास को ज्वाइन करिए। इससे पहले भी क्लासेस हुई हैं, आप आज ही आए हैं इसलिए मैं बोल रहा हूं कि आज से पर डे ज्वाइन करिए। यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा रूस। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। किस राज्य के नादौन पुलिस थाने को देश और राज्य के सर्वश्रेष्ठ पुलिस थाने का दर्जा दिया गया है बतलाइए। जिसके आंसर गलत होते जा रहे हैं आंसर सही करते जाइए। चलिए देखते हैं। तो राज्य का नाम क्या है? हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश राज्य के नादौन पुलिस थाने को देश और राज्य के सर्वश्रेष्ठ पुलिस थाने का दर्जा दिया गया है। ये रैंकिंग याद कर लीजिएगा, एग्जाम में इससे रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में भारत चीन सीमा विवाद के बीच भारतीय सेना ने किस देश से बहत्तर हजार S I G seven one six assault rifle खरीदने की घोषणा की है या खरीदने जा रही है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ये अत्याधुनिक राइफल्स होती हैं जिनका उपयोग सेना करती है दुश्मनों को धूल चटाने के लिए। तो ये अमेरिका से खरीदने की बात हो रही है। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ने किस देश द्वारा हांगकांग में लगाए गए राष्ट्रीय सुरक्षा कानून की प्रतिक्रिया में हांगकांग के साथ अपनी प्रत्यर्पण संधि को निलंबित कर दिया है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ने जो है चीन यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। चीन के द्वारा हांगकांग में लगाए गए राष्ट्रीय सुरक्षा कानून की प्रतिक्रिया में हांगकांग के साथ अपनी प्रत्यर्पण संधि को निलंबित कर दिया है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। इससे पहले वाले क्विज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपलोड कर दिए हैं, आप उसमें से क्लिक करके लिंक पर देख सकते हैं। भारतीय रेलवे ने पहली बार किस राज्य के गुंटूर से बांग्लादेश को सूखी मिर्च का परिवहन किया है, बतलाइए। गुंटूर किस जगह पर है, इन चार ऑप्शन में से बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारतीय रेलवे ने जो है आंध्र प्रदेश के गुंटूर से बांग्लादेश को सूखी मिर्च का परिवहन किया है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में किस देश ने सबसे बड़े कैमरा ट्रैप वन्यजीव सर्वेक्षण हेतु गिनीज बुक रिकॉर्ड में स्थान हासिल किया है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हाल ही में किस देश ने सबसे बड़े कैमरा ट्रैप वन्यजीव सर्वेक्षण हेतु गिनीज बुक रिकॉर्ड में स्थान हासिल किया है? तो भारत ने स्थान हासिल किया है गिनीज बुक में। ठीक है, गिनीज बुक में रिकॉर्ड दर्ज होते हैं, भारत ने ये रिकॉर्ड बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के करीब 80 रिकॉर्ड हैं गिनीज बुक में, लगभग लगभग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय रेलवे ने निम्न में से कब तक रेलवे को ग्रीन रेलवे बनाने की घोषणा की है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारतीय रेलवे ने रेलवे को ग्रीन रेलवे बनाने की घोषणा 2030 तक की है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने रोको टोको अभियान की घोषणा की है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ये मास्क ना लगाने पर रोका जाएगा, देन टोका जाएगा। तो रोको टोको अभियान जो है मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू किया है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। कोरोना वायरस से रिलेटेड ये ऑप्शन क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा, पूछा जा सकता है कि रोको टोको अभियान किस राज्य ने चलाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। ईरान ने हाल ही में किस देश को बड़ा झटका देते हुए चाबहार रेल परियोजना से बाहर कर दिया है, बतलाइए।
चलिए देखते हैं, तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा भारत। ईरान ने हाल ही में भारत को बड़ा झटका देते हुए चाबहार रेल परियोजना से बाहर कर दिया है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस दिग्गज हॉकी खिलाड़ी को मोहन बागान लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से हाल ही में सम्मानित किया जाएगा? बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा Ashok Kumar ji. Option number A इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। दिग्गज हॉकी खिलाड़ी अशोक कुमार जी को Mohun Bagan life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल द्वारा आयोजित अखिल भारतीय पौधारोपण अभियान में किस केंद्रीय मंत्री ने शिरकत की? बतलाइए क्या उत्तर होगा। चलिए देखते हैं, तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? अमित शाह जी ने शिरकत की थी। हाल ही में केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल द्वारा आयोजित अखिल भारतीय पौधारोपण अभियान जो हुआ था उसमें अमित शाह जी ने शिरकत की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। विश्व युवा कौशल दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो विश्व युवा कौशल दिवस जो है हर साल 15 जुलाई को, माफ करिएगा 15 जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने डॉक्टर अनीता भटनागर को कितने वर्ष के लिए नेशनल बुक ट्रस्ट के बोर्ड ऑफ ट्रस्टी के लिए नामित किया है? बतलाइए। चलिए देखते हैं, तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने डॉक्टर अनीता भटनागर को 3 वर्षों के लिए, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, 3 वर्षों के लिए नेशनल बुक ट्रस्ट के बोर्ड ऑफ ट्रस्टी के रूप में नामित किया है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको नोट करते जाइएगा। फीमेल कैंडिडेट के लिए कहीं भी अगर नियुक्ति मिलती है तो एग्जाम में 101% पूछा ही जाता है, तो उसको जरूर याद कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। बीसीसीआई ने पिछले हफ्ते राहुल जौहरी का इस्तीफा स्वीकार करने के बाद किसको बीसीसीआई का अंतरिम सीईओ नियुक्त किया है? बतलाइए। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। क्लास पर डे होती है, आप रोज आ सकते हैं। इससे पहले वाले वीडियोस क्विज देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिंक पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। तो बीसीसीआई ने पिछले हफ्ते राहुल जौहरी का इस्तीफा स्वीकार करने के बाद हेमंग अमीन के लिए ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, बीसीसीआई का अंतरिम सीईओ नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। छत्तीसगढ़ सरकार ने किस योजना के तहत किसानों से 2 रुपए प्रति किलोग्राम की दर से गोबर खरीदने को मंजूरी दी है? बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो छत्तीसगढ़ सरकार ने जो है गौधन न्याय योजना, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। गौधन न्याय योजना के तहत किसानों से दो रुपये प्रति किलो की दर से गोबर खरीदने को मंजूरी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में किस आईटी संस्था ने शुद्ध नामक एक अल्ट्रा वायलेट सैनिटाइजिंग उत्पाद विकसित किया है? कोरोना वायरस से बचाव के लिए बहुत सारे उपकरण बन रहे हैं, उन्हीं में से एक है ये। तो किस संस्थान ने ये डेवलप किया है शुद्ध नाम का सैनिटाइजर? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा अल्ट्रा वायलेट सैनिटाइजर शुद्ध नाम का जो है ये आईआईटी कानपुर ने विकसित किया है। राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने केरल के तिरुवनंतपुरम में किस प्रसिद्ध मंदिर के प्रशासन में त्रावणकोर रियासत के पूर्ववर्ती शाही परिवार के अधिकारों को बरकरार रखा है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो त्रावणकोर के रियासत के पूर्ववर्ती शाही परिवार के अधिकारों को बरकरार रखा है पद्मनाभ स्वामी जी के मंदिर में। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय ने केरल के तिरुवनंतपुरम में पद्मनाभ स्वामी मंदिर में ये त्रावणकोर रियासत के पूर्ववर्ती शाही परिवार के अधिकारों को बरकरार रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में हुए राष्ट्रपति चुनाव में किस देश के मौजूदा राष्ट्रपति आंद्रेज डूजा लगातार दूसरी बार पांच वर्ष के कार्यकाल के लिए राष्ट्रपति के तौर पर चुने गए हैं? बतलाइए। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्लास रोज होती है, आप पर डे आ सकते हैं। इससे पहले वाले क्विज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप क्लिक करके देख सकते हैं। वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। ऑप्शन नंबर बी पोलैंड इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। तो पोलैंड के दूसरी बार आंद्रे डूडा राष्ट्रपति कार्यकाल के लिए सिलेक्ट हुए हैं पांच साल के लिए फिर से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत सरकार की तरफ से हाल ही में तुर्कमेनिस्तान में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत सरकार की तरफ से हाल ही में तुर्कमेनिस्तान में भारत का अगला राजदूत विधु पी नायर को नियुक्त किया गया है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। नाबार्ड ने अपने थर्टी नाइन्थवें स्थापना दिवस पर पहली बार निम्न में से किसको, किसका आयोजन किया है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो नाबार्ड ने अपने स्थापना दिवस पर जो है डिजिटल चौपाल का आयोजन किया है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने पंजाब व हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, कलकत्ता हाईकोर्ट के कितने अतिरिक्त जजों को स्थायी जज बनाने की सिफारिश की है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, कलकत्ता हाईकोर्ट के नौ जजों को स्थायी जज बनाने की सिफारिश की है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने हाल ही में किस बीमारी की पहली स्वदेशी वैक्सीन को मंजूरी प्रदान की है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने निमोनिया की, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, निमोनिया की स्वदेशी वैक्सीन को मंजूरी प्रदान की है। राइट आंसर हो जाएगा option number pneumonia. Next question देखते हैं। हाल ही में बांग्लादेश में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है, बतलाइए। दोस्तों प्लीज वीडियो को लाइक करते जाइएगा, शेयर करते जाइएगा। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। क्लास रोज होती है, आप पर डे आ सकते हैं। तो Vikram Doraiswamy, option number A यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। बांग्लादेश में भारत के अगले राजदूत नियुक्त होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। पत्रिका द लेसेंट की एक रिपोर्ट के मुताबिक सदी के अंत तक भारत की आबादी घटकर कितनी हो जाएगी, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो पत्रिका द लेसेंट के एक रिपोर्ट के अनुसार सदी के अंत तक भारत की आबादी घटकर 1.09 अरब हो जाएगी। राइट आंसर है option number A. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। हाल ही में अफगानिस्तान में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्ति मिली है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हाल ही में अफगानिस्तान में भारत के अगले राजदूत के रूप में रुद्रेंद्र टंडन को नियुक्ति मिली है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी वार्षिक अध्ययन के अनुसार वैश्विक स्तर पर बीते कितने वर्षों में 10 लाख से अधिक लोग कुपोषित की श्रेणी में शामिल हुए हैं, बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार, वार्षिक अध्ययन के अनुसार वैश्विक स्तर पर बीते दस, बीते वर्षों में पांच वर्षों में, बीते पांच वर्षों में दस लाख से अधिक लोग कुपोषित की श्रेणी में शामिल हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में लेसेंट के द्वारा कितने देश एवं क्षेत्रों के लिए वर्ष 2017 से 2100 यानी कि 2100 तक प्रजनन क्षमता, मृत्यु दर और प्रवास एवं जनसंख्या परिदृश्य के संदर्भ में वैश्विक पूर्वानुमान विश्लेषण प्रस्तुत किया है? मतलब लेसेंट पत्रिका ने जन्म, मृत्यु, प्रजनन, प्रवास, जनसंख्या वृद्धि, इसका पूर्वानुमान विश्लेषित किया कि भैया आने वाले समय में ये ये होगा। अभी लेसेंट पत्रिका का एक क्वेश्चन हमने पढ़ा था ना, जिसमें बोला था कि दो लास्ट सदी के लास्ट तक कितनी जनसंख्या हो जाएगी, वैसे ही तो इन सब के लिए विश्लेषण प्रस्तुत किया है। तो कितने देशों के लिए किया है ये बताना है आपके लिए लेसेंट पत्रिका ने। चलिए देखते हैं। तो लेसेंट पत्रिका ने ये एक सौ पंचानवे देशों के लिए जानकारी प्रस्तुत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। चुनाव आयुक्त अशोक लवासा को हाल ही में किस बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है, बतलाइए। दोस्तों जो भी चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ध्यान से ऑन कर लीजिएगा, ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपको सभी क्लासेस के नोटिफिकेशन मिले, कोई भी क्लासेस आपकी ना छूटे। एशियाई विकास बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है अशोक लवासा जी को। तो ये था आपका करंट अफेयर्स का क्लास। इसके अलावा जो live class होता है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। रोज सुबह छः बजे से GK का live class होता है, रात में आठ बजे से साइंस का live class होता है और रात में दस से ग्यारह GK साइंस करंट अफेयर्स का वन लाइनर का live class होता है। मतलब बिना ऑप्शन के क्वेश्चन आंसर। उससे क्या है, आपका आईक्यू लेवल बढ़िया होता है और आंसर देने की कैपेसिटी के कारण आपका दिमाग भी थोड़ा चलने लगता है कि बिना ऑप्शन के आंसर आपके दिमाग से निकल रहे हैं कि नहीं। तो ज़रूर इन सभी क्लासेस को ज्वाइन करिए। कैसा लगा आपके लिए सेशन? रोज आइए आप, चैनल सब्सक्राइब ध्यान से कर लीजिएगा। जाते जाते विडियो की लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और लाइक ज़रूर करते जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं अजीत पांडे आप सभी से अगले वीडियो में फिर से मुलाकात करूंगा। इससे पहले वाले क्विज देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी है मैंने, लिंक पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। Thank you so much.